भगवान विश्णु का ऐसा रुप जिसकी कलपना मात्र से देवताओं तक की रूह काम जाती है। जब हिरन्यकश्यप का वध करने के बाद भी भगवान नरसिम्ह का क्रोध शांत नहीं हुआ, तो उसे शांत करने के उदेश्चे से भगवान शिव ने सर्भ या शर्भेश्वर अवतार लिया। सर्भ सिंग, मनुष्य, भैरव तथा वीरभद्र का मिलता जुलता रूप था। भगवान सर्भ ने नरसिम्ह अवतार को अपने पंजे में जकड़ कर आकाश में उड़ गए। उन्होंने अपने चोँच से नरसिम्ह को घायल कर दिया। भगवान नरसिम्ह पहले से ही क्रोध के अगनी में जल रहे थे। ये देखकर उन्हें और ज्यादा क्रोध आ गया। तब भगवान नरसिम्ह ने उससे भी बड़े तथा भायानक अवतार को धारण किया जो दो मुखवाला पक्षी था। इस अवतार को गंड भेरुंड अवतार कहा गया। ये भगवान विश्णु का अतिशक्तिशाली तथा भीमकाय अवतार था। मान्यत अनुसार शरभ और गंड भेरुंड के बीच 18 दिनों तक भीशन युद्ध हुआ जिसमें अंत में शरभ अवतार मारा गया और शिवजी में जाकर समाहित हो गया।